देखे चीन बेहद परेशान है और अब अमारिका की टेंशन दो गुना यहाँ पर ज्यादा हो गई है क्योंकि इरान ने अपनी पूरी ड्रोन फोर्स यूद के लिए तैयार कर दी इरान अगले 24 घंटे में एक ऐसा खतरनाक जोरदार हमला कर सकता है जिसका सबसे बड़ा टारगेट इसरेल है लेकिन इस बीच इरान ने एक वीडियो भी जारी किया और इस वीडियो को जारी करके बाइडन को बहुत बड़ा सदमा दे दिया अजार के इसरेलों को से बीच आफोरदार गलदार के लिए विए इसका से तुराइड आफोरदा के लिए बाप़र विए तो युदरुत जोशे बाइडन के लाइंच कि अन्य आफोरे में एक यह जोए लाइंच की वीडियो ये ड्रोन से धमाकूं का वीडियो ये तस्फीरें इरान को बहुत जोश दिलाती हैं और ये ही वज़ा है कि उसने अमेरिका को एक वीडियो दिखा कर ऐसा शौक दिया है जिसकी चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है ये है अमेरिका का सबसे खतरनाक डिस्ट्रॉयर जो पर्शियन गल्प से गुजर रहा है यानि फारस की खाड़े इसे इरान अपना इलाखा मानता है लेकिन खबर ये नहीं चौकाने वाली बात ये है कि अमेरिका के इस डिस्ट्रॉयर का वीडियो जो रिकॉर्ड कर रहा है वो इरान का एक अटैक ड्रॉन है इस वीडियो में इरान के ड्रोन ने अमेरिका के इस जहाज को टागट पर लिया हुआ है और यही बात बाइडन को डराने लगी है इरान इस वक्त बहुत ज्यादा अक्रमक हो चुका है वो अमेरिका को बहुत गड़ा सबक सिखाना चाहता है इरान बार बार कह रहा है कि जर्णल कासिम सुलिमानी की हत्या का बदला अब तक पूरा नहीं हुआ है और अब उसने ड्रोन वाली पावर दिखाकर ये बहुत ही खतरनाक मेसेज अमेरिका तब पहुँचा दिया है इरान ने अपनी ड्रोन पावर दिखाने के लिए एक बड़ा युद्धभ भ्यास किया है इस युद्धभ भ्यास में दोसों से ज्यादा ड्रोन लाउंच किये गए जो उसने खथ बनाए हैं जिन ड्रोन को इस युद्धभ बिहास में शामिल किया गया उनमें चामरूश, यासिर, सादिक, पेलिकन, कमान, यजनदान और मुहाजिर ड्रोन है इन ड्रोन के जरिये एरान ने अमेरिका और इसराइल दोनों को बता दिया है कि छिडोगे तो छोड़ेंगे नहीं, पूरी तरह बर्बाद कर देंगा इरान की ड्रोन टेकनालोजी बहुत आगे पहुँच चुकी है, ये युक्रेन की युद्ध में रूस की मदद कर रही है तो यमन के अलावा सीरिया और अब लिबनान में हिजबुला भी इरान की ड्रोन पावर का इस्तमाल कर रहे हैं लेकिन जब से अमेरिका की वार्शिप के उपर इरान की ड्रोन मंडराता हुआ दिखाया गया है, बाइडर और उनके दोस्तों में गज़ब की दहशत पहल गई है क्योंकि सब बाइडन से सवाल कर रहे हैं कि इरान का अटैक ड्रोन उनके जंगी जहाज के उपर उड़ता रहा, उसके बहुत करीब आ गया और उसे टागट पर भी ले लिया लेकिन अमेरिका की नौसेना को इसकी खबर तक नहीं हुई, आखिर ऐसी ड्रोन पावर से अमेरिका कैसे निप्टेगा क्योंकि एरान ने ये ड्रोन जारी करके साबित कर दिया है, कि उसकी ड्रोन पावर तो अमेरिका को ही निप्टा सकती है, किसी भी वार्शिप के लिए ये बहुत ही शर्मिंदगी ही नहीं बेज़जती वाली बात है कि दुश्मन का जोन उसके उपर मंडराए और उसे खबर तक नहोगी अमेरिका का आर लेक पर्क जाहाज दुनिया की सबसे बेहतर एर डिफेंस और मिजाइल डिफेंस हप्यारों से लेस हैं अमेरिका के पास ऐसे उनहत्तर जहाज हैं ये वार्शिप ऐसे रेडार से लेस हैं जो सेक्डों किलमेटर दूर से आसमानी टागेट को खत्म कर सकते हैं इसमें लगा एर डिफेंस सिस्टम भी दुनिया के किसी भी वार्शिप के एर डिफेंस से बेहतर माना जाता है और ज्यादा सटीक माना जाता है इसकी फायर पावर ऐसी है कि ये अकेला वार्शिप पूरी एरान की नेवी को खत्म कर सकता है लेकिन इसी जंगी जाहस के उपर अपना ड्रोन मंडराकर इरान ने अमेरिका का आत्म लुश्वास किसी चीशे की तरहा चकना चूर कर दिया है अब इरान के आसपास तैनात होने वाला अमेरिका का पूरा बेड़ा खत्रम हसूस कर रहा है इरान ने खुद को एक ड्रोन सुपर पावर के रूप में पेश कर दिया है और उसके टागिट पर इस वक्त दो देश पहला है अमेरिका और दूसरा है इस्राइल इरान की फोर्स इस वक्त बहुत ज्यादा एक्टिव है फारस की खाड़ी से लेकर अरब सागर तक जितना भी इलाका है यहां इरान का खासा दबदबा रहता है और यहां पर अक्सर आने वाले अमेरिका के समुत्री बेड़े को भी इरान बहुत बड़ी चैताबनी दे रहा है इरान की ड्रोन एक्सिसाइज में हर दाव परक लिया गया है पहला ड्रोन है अबावेल 3 जो रनवे से टेक आउफ करता है वो पूरे स्क्रेट और हार्मूस पर नज़र रखता है यह इरान की ड्रोन पावर का बहुत भरोसे मन निगहबान माना जाता है दूसरा ड्रोन है आरिश 2 जो एक स्टैंड पर रॉकेट बूस्टर की मदद से टेक आउफ करता है वो नज़दी की पहाड़ पर दुश्मन के एक अड़े को टागेट करता है तीसरा ड्रोन यह है अबावेल 2 जो एक नेवल शिप से लॉंच किया जाता है और फिर इसका टागेट बनता है एक टापू और उसके करीब खड़ा दुश्मन का जहाज यह एक नेवल शिप की डमी है और इसी पर जाकर अबावेल 2 बहुत ही सटी खमला करता है इस तरह इरान ने अपने तमाम हथियार आजमाने शुरू कर दिये है इरान की रणनीती शुरू से ही आख्रमक रही है ऐसे ट्रेलर रिलीज करके इरान बताता रहता है कि पर्ष्टमेशिया में उसको चैलेंज किया गया तो नतीजा बहुत बुरा होगा इरान के ड्रोन बहुत खतरनाक है ये पूरी दुनिया मान चुकी है युक्रेन में इरान के शाहिद 136 ड्रोन ने बड़ा कहर मचाया है युक्रेन के बिजली घरों पर रूस ने इरान के ड्रोन से ही हमले की और उनको इतना नुक्सान पहुंचाया कि 50 प्रतीशत युक्रेन अंधिरे में डूप गया और अब यही फायर पावर लेकर इरान खाड़ी देशों में बड़ी पावर बन चुका है सवाल है कि इतनी बड़ी ड्रोन पावर बन कर इरान क्या करना चाहता है इरान के आसपास अमेरिकी सेना के कई मिलिटरी बेस है और इन में कुल 40,000 से ज्यादा अमेरिकी सेनी तैनात है इरान की वार्निंग है कि अमेरिका खाड़ी देशों से अपना बुरिया विस्तर समेट कर भाग जाए नहीं तो वो उसे भागने पर मजबूर कर देगा इरान अमेरिका को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है और ड्रून्ट फाइरिंग रेंज और साथ में उससे होने वाले धमागी की ताकत दिखाकर इरान ने खाड़ी देशों में अमेरिका के हर मिलिटरी बेस को अपने टागट पर ले लिया है अमारिका और इरान की बीच में तनाव लंबे वक्त से है कई अर्सूं से है लेकिन यहाँ पर यह समझना बेहत जरूरी है कि आखिर इरान सीधे सीधे तोर पर अमारिका को चुनौती क्यों नहीं देता दरसल कुवेट में अमारिका के 10 सैने अड़े हैं तमाम गलफ कंट्रीज में जहां जहां पर सैने अड़े हैं अमारिका के वहम आपको बता रहे हैं सबसे पहले इसमें आता है कुवेट कुवेट में 13,000 सैनीग तेनाथ हैं अमारिका के और यहां पर देखिये सैनेकु की आवादी कितनी है 13,000 जो कि अमारिकी सैनिक और बहरीन में अमारिका ने 12,000 अड़े बनाये हुए है और यहां सैनिकु की जो संख्या है वो 3,700 के करीब है और इसी वज़ा से यहां पर कई फौजी अमारिका के तैनाथ है वहीं साओधी अरब की ओर आगे बढ़ते हैं और अमारिका के 10 मिलिटरी बेस यहां पर है साओधी अरब में और यहां पर सैनिकु की अगर संख्या की बात की जाए तो यहां पर अमारिकी सैनिक 3,000 हैं तो आप देख सकते हैं कुवेत, बहरीन और साओधी अरब यह वो देश हैं जहां से इरान बहुत जादा करीब है और यहां अमारिकी सेना का होना उसके लिए खत्रा बन जाता है यही वज़ा है कि इरान अब अमेरिका को इस इलाखे में परदाश नहीं करना चाहता क्योंकि उससे लगता है कि अमेरिका इनी अड्डो से उस पर नज़र रखता है और यही से वो कभी भी इरान के न्यूकेलियर अड्डो पर हमला कर सकता है ऐसा इसलिए क्योंकि खाड़ी देशों में अमेरिका की जितने भी अड्डे हैं वहाँ उसके बहुत ही खतरनाख खत्या तैनाथ रहते हैं यहां अमेरिका का F-16 भी है F-15 भी है F-18 भी तैनाथ है और मौके मौके पर F-22 और F-35 जैसे स्टेल्थ फाइटर भी अमेरिका यहां तैनाथ करता रहता है इसमें एरान के लिए सबसे बड़ा खत्रा है कतर का अल-उदैद एर बेस जो पूरे पश्रिमेशिया में अमेरिका का सबसे बड़ा मिलिटरी बेस है यहां अमेरिका के अलावा ब्रिटन की रॉयल एर फोर्स भी तैनाथ है दोनों देशों के यहां करीब डिर्सो फाइटर जेट और बाकी विमान और ड्रोन तैनाथ रहते हैं यहीं से अमेरिका पूरे पश्रिमेशिया पर नज़र रखता है इरान ने अब अमेरिका को खुलम खुला वार्निंग देनी शुरू कर दी है और इस बार अमेरिका एरान की धंगियों को हलके में नहीं ले सकता अमेरिका के डिस्ट्रॉयर के ऊपर अपना अटैक ड्रोन बंडरा कर एरान ने एक तरह से बाइडन को युद्ध का नोटिस दे दिया है